फर्जी डी फार्मा डिगरी पिरकरण में सेर अली जाफरी और उनके बेटे को पुलिस ने किया गिरफतार बेजा जेल खुश्रो डिगरी कॉलेज के चेर्मेन तथा पूर्ब में खुश्रो मेल अकवार के मालिक तथा खुश्रो सेना राजनीतिक पार्टी के मुखिया तथा खुश्रो सेना का भाजपा में बिले करने वाले सेर अली जाफरी और उनके बेटे फिरोज अली जाफरी को आज पुल अपनी जाच में सेर अली जाफरी उनके बेटे फिरोज अली जाफरी तथा बिजय सर्मा को दोसी माना फिलाल बिजय शर्मा फरार है पुलिस बिजय शर्मा को तलास कर रही है गटना का खुलासा करते हुए एसपी दचिर मानुष पारिक ने बताया कि सेर अली जाफरी का सीवीगन थाना छेत के सनयात रानी में खुश्रो डिगरी कॉलेज है जिसमें वर्ष दो हजार इकिस में चात्रों ने डी फार्मा के लिए पिरवेस्क लिया था बताया कि कॉलेज में कोई भी फैक्ट्री नही है और नहीं दी फार्मा का कोई किलास लगता है जब बच्चों द्वारा यह पूछा जाता है कि हम पढ़ने कब आए और उन्हें टाल दिये जाता था जब परिक्षा के बारे में च्छात्रों द्वारा पूछा जाता था तो बताया जाता थी कि आपको परिक्षा देनी की कि आपको विदित है कि काफी समय से जनपत बरेली में एक कॉलेज है खुसरो इंसिट्यूट ऑफ मेडिकल साइंस टिक्नॉलोजी इससे संबंदित कई चात्र उनकी शिकायते आई कि उनको जो डी फार्मा की डिग्रीज दी गई थी और अंक पत्र दिये गए थे वो जब वो विबिन जगए नौकरी के लिए जाते थे या फिर फार्मसिस्ट के लाइसेंस के लिए जाते थे तब उनको विदित होता था कि यह जो अंक पत्र हैं मांकशीट हैं और जो सर्टिफिकेट हैं वो फर्जी हैं इसी के अंतरगत इस प्रकरण में जो संचालक हैं खुसरो अभी तक किये जा चुके हैं चात्रो द्वारा और उनी का संग्यान लेते हुए और मामले की गंभीरता को देखते हुए श्रीमान वरिष्ट कोलिस अधिक्षक जनपत बरीली ने एक स्पेशल टीम का गठन किया और आज दिनांग 11 सितंबर को जो संचालक है इस इंसिट्य करके जेल भेजा है और उस संचालक का नाम है शेर अली जाफरी और उसके साथ में उसका सहयोगी फिरोज अली जाफरी जो कि उसका बेटा भी है उसे भी इसी मामले में गिरफतार करके भेजा गया है यह जो इंस्टिट्यूट था यह बच्चों के जीवन के साथ में दोकादड़ी से लिए और उसके बदले में फरजी दिग्रियां उन्होंने दी इसी के अंतरगत आगे की भी कारवाई की जाएगी इसमें जो भी अन्य लोग है जो शेर अली जाफरी और इसके इंसिट्यूट से संबंधित थे उनके विरुद्ध भी कारवाई की जाएगी और इसमें यह भी देखा जाएगा कि जो कूट रचना करके दोकादड़ी से जो पैसा लिया गया है बच्चों से वे पैसे का जो मनी ट्रेल है उसको भी देखा जाएगा और जो जो लोग इसमें इन्वाल्व हैं उन सभी के विरुद्ध कारवाई की जाएगी इसमें जित इसने मार्क शीट की कूट रचना करी और उन मार्क शीट को अवेलेबल कराया उन सभी के विरुद्ध कारवाई की जाएगी जो भी फरार हैं उनको भी जल्दी तबिश दे के ग्रफतार किया जाएगी इसमें इन लोगों ने गिरो बना के काम किया है कि एक की भूमिका जैसे एक सर्विस प्रोवाईडर की रूप से रही है विजे शर्मा की जो कि इनी मुकदमों में वांचित है हमारे और इनोंने गिरो बना के बच्चों को धोकादड़ी करके उनको एडमेशन लेते थे उन और यह भी सामने आया है कि किसी परकार की classes भी नहीं होती थी और उनके साथ में धोकादड़ी करके उन्हें फरजी डिग्रियां थमा देते थे जिने वे लेके जब मार्केट में जाते थे जॉब के लिए जाते थे लाइसेंस के लिए जाते थे तो उन्हें मेरा शाहत लग इसमें जितनी भी कारवाईया आगे जैसे कि गैंग्स्टर की कारवाई आगे, जो भी कारवाई इसके अंदर आवश्यक होगी कारवाई की जाए इन्हों जो फ़र्जी माक्षीट दिगनियां थी, वो खुजी प्रंट की थी हैं, कहीं से बाहर के प्रंट कराके मंगाई तीचा हैं, जुजुस्तों ये, इन्हों ने जो माक्षीट दी हैं, उसमें भी एक बहुत भी महत्रपो उन्हें तथ्य सामने आया है, कि जो ने भी ये बताया है, कि ये उनके यहां से माक्षीट नहीं गई हैं, रोल नंबर फरजी हैं, इस सारी चीज़ें जो उनके द्वारा दिही नहीं गई हैं, ये माक्षीट तो कई लगभग आठ उन्वर्सिटीज ऐसी हैं, इन्सिटूट ऐसे हैं, जैसे कि एक जाने का या जो डिगरी सर्टिफिकेट है, तो थमा देते हैं, बहुत बहुत धन्यवाद है